नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में, जहां हम आज की क्लास में बारहवीं कक्षा के वे सभी विद्यार्थी जिनके पास इतिहास विषय है उनके लिए एक नई श्रृंखला शुरू कर रहे हैं, जहां हमारी किताब का नाम होगा भारतीय इतिहास के कुछ विषय। टोटल इस किताब में चार चैप्टर होंगे और आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर वन को पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम होगा ईंटें, मनके तथा अस्थियां। देखिए, इस चैप्टर को पढ़ने के बाद जितने भी प्रश्न बनते हैं उन सभी प्रश्नों की चर्चा भी साथ के साथ की जाएगी। इसके साथ ही साथ यदि आप इसे लाइन टू लाइन बहुत अच्छे से समझ रहे हो तो एक एक नंबर के भी सभी क्वेश्चन आपके साथ के साथ ही हो जाएंगे। तो चलिए ज़्यादा समय बर्बाद न करते हुए अपने चैप्टर को शुरू करते हैं। चैप्टर अगर आपको समझ में आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो भाई, जैसा कि आप सभी को पता है, जो हमारा चैप्टर नंबर वन है वो हड़प्पा सभ्यता के बारे में है। तो पहला प्रश्न तो इस चैप्टर से यही बनता है कि हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता का ही नाम क्यों दिया गया। तो जैसा कि आप आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो पुरातात्विक होते हैं वो किसी भी सभ्यता या संस्कृति का नामकरण उस आधार पर करते हैं जहाँ पर वो सभ्यता पाई जाती है। तो हुआ क्या था, जब खुदाइयाँ हो रही थी तो सबसे पहला जो नगर मिला वो मिला हड़प्पा। तो हड़प्पा नामक नगर पर जो खुदाइयाँ हुई तो इसलिए इस सभ्यता का पूरा नाम क्या रख दिया गया, हड़प्पा सभ्यता। तो अगर हड़प्पा सभ्यता की बात की जाए तो यहाँ पर खुदाइयों से बहुत सारे सामान मिले हैं और उनमें से जो सबसे विशिष्ट सामान है वो है हड़प्पाई मोहर। तो अगर एक नंबर में क्वेश्चन पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु क्या है, तो हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है हड़प्पाई मुहर। जैसा कि किताब में लिखा है कि हड़प्पाई मुहर संभवतः हड़प्पा अथवा सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ मिली, हड़प्पा और सिंधु घाटी सभ्यता। तो देखो, हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहते हैं? क्योंकि इस सभ्यता के जो अधिक बहुत सारे नगर जो शुरुआत में थे वो सिंधु नदी के किनारे ही मिले, तो इसलिए उस समय इसे सिंधु घाटी सभ्यता का नाम दे दिया गया। और इसे हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं? तो मैंने अभी आपको बताया था कि हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि जो सबसे पहले जहां से नगर की खुदाई शुरू हुई वो हड़प्पा नामक नगर था, इसलिए इस सभ्यता को क्या नाम दे दिया गया, हड़प्पा सभ्यता। और सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा जाता है इसे भाई? तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि शुरुआत में जो अधिकतर नगर थे वो सिंधु नदी के किनारे ही हमें मिले हैं, इसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा गया। तो अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे आपसे, हड़प्पाई जो बस्तियां हैं वहां से जितना भी सामान मिला उसमें सबसे विशिष्ट पुरावस्तु कौन सी है, तो हड़प्पाई मोहर जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है। और ये मोहर सैलखड़ी नामक पत्थर से बनाई गई है। और पता है आपको, इन मोहरों पर बहुत सारे जानवरों के चित्र भी मिले हैं और एक ऐसी लिपि के चिन्ह भी मिले हैं जिसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। जैसे कि यहाँ पर आप एक हड़प्पाई मोहर को देख सकते हो। ये जो हड़प्पाई मोहर है, आप देखो इस पर एक श्रृंगी जानवर बना हुआ है ये। और ये जानवर की अगर हम खास बात करें तो इस जानवर के बारे में पता ही नहीं, किसी ने इस जानवर को देखा ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये हड़प्पाई मोहर पर ही बना हुआ दिखा है। इसके अलावा रियल में इस जानवर को किसी ने देखा नहीं है, हो सकता है समय के साथ ये जानवर लुप्त हो गया हो। और जो आपको ये ऊपर चिन्ह दिखाई दे रहे हैं ये हड़प्पा लिपि के चिन्ह हैं।
ये कोई जानवर ऊपर जो है वो चित्रों की आकृति नहीं है, ये तो एक श्रृंगी जानवर है एक, और जो ऊपर ये छपी हुई है ना, ये मछली वगैरह नहीं है, ये हड़प्पाई लिपि के चिन्ह हैं। तो अगर आप हड़प्पाई मोहर की बात करोगे तो हड़प्पाई मोहर सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है, सैलखड़ी नामक पत्थर से बनी है। इस इस मोहर पर बहुत सारे जानवरों के चित्र मिले हैं। इसमें एक ऐसी लिपि भी मिली है जिसको चिन्हों से दर्शाया गया है, इसी वजह से इसे आज तक हम पढ़ नहीं पाए हैं। खैर कुछ भी हो, अगर हमें हड़प्पा के लोगों के बारे में जानना है तो हमें वहाँ से बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। फॉर एग्जाम्पल आवास यानी कि घर मिले हैं, मृदभांड मिले हैं यानी कि बर्तन मिले हैं, आभूषण मिले हैं, औजार मिले हैं, मोहरें मिली हैं, जिसके माध्यम से पुरातत्वविद हमें बहुत सारे इतिहास के बारे में बता पाते हैं हड़प्पा के। तो अगर ये सारी चीज़ें नहीं मिल पाती तो शायद हमें जानकारी नहीं मिल पाती, क्योंकि हड़प्पा की जो लिपि है उसे तो हम पढ़ ही नहीं पाए हैं, उसे समझ ही नहीं पाए हैं। तो हड़प्पा की खुदाइयों में जो सामान मिले हैं, आवास मिला है, मृदभांड मिले हैं, आभूषण मिले हैं, औजार मिले हैं, मोहरे मिले हैं, मनके मिले हैं, इन सबसे हमें ना वहाँ के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है। आगे हम यही पढ़ेंगे कि इन सबसे हमें ये जानकारी कैसे मिली। तो देखिए यहाँ पर एक बॉक्स में एक चीज़ बताई गई है कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहते हैं, इस पर चर्चा हमने पहले कर ली। इसके अलावा जो पुरातात्विक होते हैं ये संस्कृति शब्द का प्रयोग किसके लिए करते हैं? अगर क्वेश्चन छोटे क्वेश्चन में आ जाए कि पुरातात्विक संस्कृति शब्द का प्रयोग किसके लिए करते हैं, तो पुरातात्विक संस्कृति शब्द का प्रयोग पुरावस्तुओं के ऐसे समूह के लिए करते हैं जो एक विशेष शैली की होती है, जो किसी एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में होती है, जो किसी एक समय से जुड़ी होती है। देखो भाई, हर किसी क्षेत्र की अपनी एक संस्कृति होती है, वहाँ के लोग किसी प्रकार, किस प्रकार का खाना खा रहे हैं, किस प्रकार के कपड़े पहन रहे हैं, किस प्रकार की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, ये वहाँ की संस्कृति कहलाती है। ऐसी एक लंबे समय तक किसी क्षेत्र की एक संस्कृति बनी रहती है। तो इसलिए जो हड़प्पा सभ्यता के लिए जो वहाँ के लोगों का रहन सहन का स्तर था, वहाँ के लोग खान पान का स्तर था, किन सामानों का उपयोग करते थे, इसके लिए पुरातात्विकों ने संस्कृति शब्द का प्रयोग किया है। हड़प्पा सभ्यता में जो वस्तुएं मिली उसमें मोहरे, मनके, बाट, पत्थर के फलक, पकी हुई ईंटें, ये सब मिली हैं। और ये वस्तुएं शायद अफगानिस्तान, जम्मू, बलूचिस्तान, गुजरात जैसे क्षेत्रों में आती होंगी, जिससे पता चलता है कि जो हड़प्पाई बस्तियां थी ना भाई, तो इन हड़प्पाई बस्तियों का दूसरे क्षेत्रों से भी संपर्क रहा होगा, जिसको आगे और भी विस्तार से हम पढ़ेंगे। यहाँ से जो एक नंबर का क्वेश्चन होने वाला है वो एक क्वेश्चन होने वाला है कि ये संस्कृति पहली बार कहाँ खोजी गई थी, तो हड़प्पा नामक स्थान पर खोजी गई थी। और अगर वो पूछे हड़प्पा सभ्यता का समय बताइए, काल निर्धारण बताइए, तो वैसे तो अलग-अलग इतिहासकारों ने, अलग-अलग पुरातत्वविदों ने हड़प्पा के बहुत सारे काल निर्धारण किए हैं, लेकिन उसमें से सबसे मान्य है वो है ट्वेंटी सिक्स डबल जीरो से लेकर नाइनटीन डबल जीरो ईसा पूर्व से ईसा पूर्व तक, यानी कि 2600 ईसा पूर्व से लेकर 1900 ईसा पूर्व के बीच में है। तो अगर मान लो एक नंबर में एमसीक्यू आ गया कि हड़प्पा का जो काल निर्धारण किया गया है वो क्या है, तो आप कौन सा ऑप्शन लगाओगे, 2600 से लेकर 1900 ईसा पूर्व के बीच में। आशा है आपको चैप्टर समझ में आ रहा होगा। तो कह रहा है जो इससे पहले की संस्कृतियां थी उन्हें आरंभिक सभ्यता कहा गया है, और जो बात की थी वो परवर्ती सभ्यता कहा गया है। यानी कि 2600 से 1900 ईसा पूर्व के बीच में तो हड़प्पा सभ्यता है, इससे पहले की जो सभ्यता थी उन्हें क्या कहा गया है, आरंभिक सभ्यता कहा गया है। यानी कि इससे पहले भी बस्तियां शायद बसी थी, ऐसा पुरातत्वविदों का कहना है। और जो बाद में बस्तियां मिली इनके लिए क्या यूज़ किया गया है, परवर्ती सभ्यता यूज़ किया गया है। तो यहाँ से सारे एक एक नंबर के अभी तक क्वेश्चन बने हैं।
ईसा पूर्व ईस्वी किसे कहते हैं? तो यहाँ पर आपको बॉक्स में दिया गया है और ये आपको पता ही होगा। तो देखिए, कह रहा है हड़प्पा सभ्यता, पहला क्वेश्चन बनता है हड़प्पा सभ्यता में निर्वाह के तरीके बताइए। तो इस क्षेत्र में अगर हम बात करें तो विकसित हड़प्पा सभ्यता से पहले ही बहुत सारी संस्कृतियाँ अस्तित्व में थीं, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का तो टाइम पीरियड है छब्बीस सौ से उन्नीस सौ ईसा पूर्व, लेकिन ये माना गया है कि इससे पहले भी कुछ संस्कृतियाँ थीं, कुछ सभ्यताएँ थीं, कुछ लोग रहते होंगे और ये सारी संस्कृतियों की अपनी एक मृदभांड शैली थी। देखो मृदभांड को हिस्ट-, हिंदी में बोलते हैं बर्तन और हिस्ट्री की लैंग्वेज में उसे क्या बोलते हैं, मृदभांड। इसके अलावा कृषि कैसे करते थे, पशुपालन कैसे करते थे और शिल्पकारी कैसे होती थी, इसके कुछ सबूत मिले हैं जिसके आधार पर यह बताया गया है कि भाई हड़प्पा सभ्यता से पहले भी यहाँ पर कुछ सभ्यताएं थीं और ये सभ्यताएं जो थी ये आरंभिक सभ्यताएं कहलाई हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग जीवन यापन कैसे करते थे, हड़प्पा सभ्यता के लोग निर्वाह कैसे करते थे, तो निर्वाह का मतलब क्या होता है, जीवन यापन। तो देखो हड़प्पा जो निवासी थे ये कई प्रकार के पेड़ पौधों से जो प्राप्त उत्पाद मिलता था और जानवरों से जो जिसमें मछली भी शामिल है उससे प्राप्त भोजन पर निर्भर रहते थे। यानी कि अगर क्वेश्चन आ जाए हड़प्पा के लोग किस प्रकार से जीवन यापन करते थे या हड़प्पा में जीवन निर्वाह के तरीके बताओ, तो देखो हड़प्पा में अगर जीवन निर्वाह के तरीकों की बात की जाए, यानी कि हड़प्पा के लोग जो अपना पेट पाल रहे हैं, अपना जीवन यापन कर रहे हैं, वो दो तरीके से कर रहे हैं। मे भी कुछ लोग ऐसे हैं जो प्रकृति पर निर्भर हैं, जो पेड़ पौधों पर निर्भर हैं, जो कृषि पर निर्भर हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो जानवरों पर निर्भर हैं, मे भी वो मांस खाते होंगे जिसमें मछलियाँ भी शामिल हैं। अब हमें कैसे पता चला भाई ये चीज़ें ये लोग खाते थे? तो देखो हड़प्पाई खुदाइयों से जले हुए अनाज के दाने मिले हैं, बहुत सारे प्रकार के बीज मिले हैं, जिससे ये पता चलता है कि हाँ भाई अगर इस प्रकार के अनाज के दाने मिले हैं, इस प्रकार के अगर बीज मिले हैं, तो पक्का जो यहाँ के लोग हैं वो इन्हीं चीज़ों को खाते होंगे। अब देखो इन सब चीज़ों का जो अध्ययन करता है ना, उन लोगों को पूरा वनस्पतिज्ञ कहते हैं। तो जो भी पेड़ पौधे इन सब की जानकारी रखता है, जो इन सब चीज़ों का अध्ययन करता है, वो लोग क्या कहलाते हैं, पूरा वनस्पतिज्ञ कहलाते हैं, जो प्राचीन वनस्पति अध्ययन के विशेषज्ञ होते हैं। इसके अलावा जब आगे आगे हड़प्पा की खुदाइयाँ होती गई तो वहाँ से और भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। फॉर एग्जाम्पल वहाँ के अनाज के दानों में अगर देखें तो गेहूँ मिला है, जौ मिला है, दाल मिला है, सफ़ेद चने मिले हैं, तिल मिला है। तो ये सारी चीज़ों के अगर साक्ष्य हमें मिले हैं तो इसका मतलब है वो लोग इन सब चीज़ों का प्रयोग करते होंगे। बाजरे के दाने गुजरात से मिले हैं, जबकि चावल के दानों की बात की जाए तो ये और अनाजों के मुकाबले कम मिले हैं। तो अगर एग्जामिनर क्वेश्चन आपसे यहाँ से एमसीक्यू भी बनाए तो आप बता दोगे कि बाजरे के दाने कहाँ मिले हैं, गुजरात में मिले हैं। इसके अलावा हड़प्पा स्थल से जो जानवरों की हड्डियाँ मिली इन्हें दो भागों में बांटा है। ये माना है कि कुछ जानवर हो सकता है कि वहाँ पर पालतू हों, जैसे कि मवेशी हो गए, भेड़ बकरी हो गए, भैंस है, सुअर की हड्डियाँ जो मिली हैं, इससे पता चलता है कि इन लोग इन, इन पशुओं को पाला जाता होगा। जबकि वरहा जो मिला है, वरहा भी सुअर ही होता है, हर हिरण मिले हैं, घड़ियाल की हड्डियाँ मिली हैं, इससे पता चलता है कि ये पालतू तो नहीं होंगे, लेकिन ये भी नहीं पता कि इन्हें प्राप्त कैसे किया जाता था, कि इनका शिकार किया जाता था या बाहरी क्षेत्रों से इनको मंगाया जाता था। मछली और पक्षियों की हड्डियाँ भी मिली हैं। तो अगर क्वेश्चन आया कि हड़प्पा सभ्यता में जो निवासी थे, हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे, वो जीवन निर्वाह कैसे करते थे? तो क्या बताओगे? आप ये बताओगे हड़प्पाई निवासी जो थे वो कई प्रकार के पेड़ पौधों से प्राप्त उत्पादों और जानवरों पर निर्भर थे। जानवरों में मछलियां भी शामिल हैं। इसके अलावा जो जले हुए अनाज के दाने मिले हमें, इसके अलावा जो वहाँ से बीज मिले हैं, उससे हमें उन्हें आहार संबंधी आदतों के बारे में पता चलता है। और जो लोग इन चीज़ों का अध्ययन करते हैं उन्हें पुरावनस्पतिज्ञ कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हड़प्पा स्थलों में जो अनाज के दाने मिले उसमें गेहूँ, जौ, दाल, सफ़ेद चना और तिल मिला है। गुजरात से बाजरे के दाने मिले हैं। इसके अलावा जो जानवरों की हड्डियाँ मिली हैं उसके आधार पर दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, एक पालतू जानवर और एक जंगली जानवर। पालतू जानवरों की बात किया तो भेड़, बकरी, भैंस और सुअर की हड्डियाँ यहाँ मिली हैं, जिससे पता चलता है ये जानवर पालतू होंगे। बट जो जंगली जानवर मिले हैं इनके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है कि ये बाहर से शिकारी समूहों से प्राप्त किए जाते थे या हड़प्पावासी खुद इनका शिकार करते थे, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी इतिहासकारों को नहीं है। आगे हम पढ़ रहे हैं कि हड़प्पाई लोग कृषि कैसे करते थे और अगर कृषि करते थे तो उसमें किस किस तकनीक का प्रयोग वो करते थे। तो देखो भाई, अनाज के दाने मिले हैं, बीज मिले हैं, ये बात हमने पहले पढ़ ली। अगर अनाज के दाने मिले हैं, बीज मिले हैं, तो इसका मतलब ये है कि हड़प्पा वाले खेती खेती करते होंगे। तो लेकिन खेती के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिली है, बट फिर भी थोड़ी बहुत जो जानकारी मिली है वो यहाँ पर हमें बताई गई है। जैसे कि मोहरों पर वृषभ की आकृति मिली है, जैसे कि आप यहाँ पर इस चित्र में देख सकते हो वृषभ, देखो वृषभ का मतलब बैल होता है, ठीक है। तो अगर बैल की साक्ष्य मिले तो इसका मतलब यह है कि खेती में जुताई के लिए बैलों का प्रयोग किया जाता होगा। अगर बैलों का प्रयोग किया जाता है तो हल का प्रयोग भी किया जाता होगा। तो जैसे कि चोलिस्तान के कई बस्तियों में से और हरियाणा में एक जगह है बनावली, यहाँ से मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप मिले हैं। तो इसका मतलब यह है कि भाई हल का प्रयोग तो किया जाता होगा, यानी कि हड़प्पावासी अपनी खेती के लिए कि हल का और बैलों का प्रयोग करते होंगे। राजस्थान में एक जगह है कालीबंगन, यहाँ पर जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, यानी कि इस प्रकार से खेतों की जुताई हुई है कि एक ही समय में दो प्रकार की फसलें बोई जाती होंगी, क्योंकि जो समकोण पर रेखाएं एक दूसरे को कट कर रही हैं। इसके अलावा देखो फसलों में सबसे पहले क्या की जाएगी, खेती की जुताई की जाएगी, और जुताई के लिए आप किसका यूज़ कर रहे हो, बैल और हलों का प्रयोग कर रहे हो। इसके अलावा एक समय में दो प्रकार की फसलें बो रहे हो। अब किसकी जरूरत पड़ेगी आपको, सिंचाई की। अब सिंचाई के लिए नहरों का प्रयोग किया जाता था या वर्षा पर निर्भर रहते थे। तो यहाँ पर कुछ जगह पर जैसे अफगानिस्तान के शोरतुगई में क्या मिला है, नहर का साक्ष्य मिला है, जिससे पता चलता है कि हाँ भाई हड़प्पावासी सिंचाई के लिए नहरों पर भी डिपेंड होते होंगे। फसलों की कटाई कैसे की जाती होगी ये भी एक प्रश्न बनता है। तो फसलों की जो कटाई होती थी उसके लिए मे बी ये पत्थर के फलकों का प्रयोग करते होंगे, यानी कि पत्थर को तोड़ तोड़ के नुकीला बना लेते होंगे आगे से और फिर उससे कटाई करते होंगे। अफगानिस्तान के शोरतुघई से क्या मिली है, नहर मिली है, लेकिन पंजाब और सिंध से कोई नहर नहीं मिली है। इसके दो कारण हो सकते हैं, हो सकता है पंजाब और सिंध में नहरों का प्रयोग ही ना किया जाता हो, और ये भी हो सकता है कि नहरें हों लेकिन टाइम के साथ उसमें मिट्टी भर गई हो, उसमें गाद भर गई हो, जिसकी वजह से नहरों के अवशेष खत्म हो गए हों। कुओं से प्राप्त पानी का प्रयोग करते हों, ऐसा भी हो सकता है। जैसा कि गुजरात के धौलावीरा में कुछ जलाशय मिले हैं, कुछ तालाब मिले हैं, जिससे पता चलता है कि हाँ भाई कृषि के लिए लोग जल का प्रयोग करते होंगे। तो अगर क्वेश्चन आ गया कि हड़प्पावासी जो है वो कृषि का, कृषि कैसे करते थे, कृषि प्रौद्योगिकी का प्रयोग कैसे करते थे, व्याख्या कीजिए।
तो आप आंसर देंगे कि हड़प्पाई खुदाइयों से जो साक्ष्य मिले हैं उसके आधार पर यह बताया गया है कि हड़प्पावासी कृषि में हल और बैलों का प्रयोग करते थे, सिंचाई के लिए नहरों पर निर्भर थे, जैसा कि अफगानिस्तान के शोरतुगई से कुछ नहरों के साक्ष्य मिले हैं। इसके साथ साथ एक समय पर दो प्रकार की खेती की जाती होगी और फसलों की कटाई के लिए मेवे और फलकों का, पत्थर के फलकों का प्रयोग करते होंगे। आगे देखिए चैप्टर में क्या बताया गया है। आगे चैप्टर में ये बताया गया है कि जो पुरानी वस्तुएं होती थी, जो खुदाई के दौरान सामान मिलता था, इनकी पहचान कैसे की जाती थी, आखिर पुरातात्विक ये कैसे पता लगाते थे कि जो भी सामान मिला है वो किस चीज़ के रूप में प्रयोग किया जाता था। तो देखो भाई, अगर भोजन, अगर आहार, वो बीज मिले हैं तो इसका मतलब ये है कि फसलें होती थी। अब ये भी तो है कि अगर गेहूं होता था तो गेहूं को पीसा भी तो जाता होगा, भाई डायरेक्ट गेहूं तो कोई नहीं खा सकता होगा, तो गेहूं को अगर पीसा जाता था तो चक्कियां भी होनी चाहिए। तो भोजन तैयार करने की प्रक्रिया में अनाज पीसने के यंत्र मिले हैं, उन्हें आपस में मिलाने, उन्हें मिक्स करने के लिए, पकाने के लिए बर्तनों की भी ज़रूरत होगी। तो इन सभी को या तो पत्थरों से बनाया जाता होगा, या धातु से बनाया जाता होगा, या मिट्टी से बनाया जाता होगा। भाई बर्तन कैसे बनते हैं? बर्तन या तो पत्थरों के बने होंगे, या धातुओं से बनते हैं, या मिट्टी से बनते हैं। जैसा कि मोहनजोदड़ो में खुदाई हुई, मोहनजोदड़ो हड़प्पा का एक बहुत बड़ी साइट है, 125 हेक्टेयर में लगभग फैली हुई है और सबसे महत्वपूर्ण नगर है कौन सा, मोहनजोदड़ो। तो वहाँ पर बड़ी संख्या में चक्कियाँ मिली हैं, अवतल चक्कियाँ मिली हैं, जिससे पता चलता है कि अनाज पीसने के लिए बड़े पैमाने पर इन चक्कियों का प्रयोग किया जाता होगा। अभी जो चक्कियाँ थी कठोर पत्थरों से ही बनी हुई थी, कंकरीले पत्थरों से ही बनी हुई थी, बलुआ पत्थर से ही बनी हुई थी। इन चक्कियों का तल जो था वो उत्तल था। जैसे कि आपने देखा होगा गाँव में अब भी जो है चक्कियाँ कैसी होती हैं, एक गोल गोल पत्थर जमीन पे लगा होता है, दूसरा गोल पत्थर उसके ऊपर होता है, उसमें एक छोटा सा छेद बना होता है, उसी में जो भी चीज़ पीसनी हो वो डाल दिया जाता है और घुमा दिया जाता है उसे गोल गोल। बिल्कुल ऐसी चक्कियाँ मिली थी। अब जो ये चक्कियाँ थी ये सालन पत्थर से बनी थी। किससे बनी थी? सालन पत्थर से। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि पुरातात्विक किसी पुरावस्तु की पहचान कैसे करते थे, तो पुरा जो तात्विक थे वो जो भी सामान मिलता था वो ये देखते थे ये किस चीज़ के लिए प्रयोग में किया जाता होगा, ये किस चीज़ से बना है, पत्थर से बना है, धातु से बना है, मिट्टी से बना है, और उसका वर्तमान में यूज़ कैसे हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल जो वहाँ पर चक्कियाँ मिली हैं, जो दो सालन पत्थर मिले हैं, उनसे पता चलता है कि अनाज पीसने के लिए इनका प्रयोग किया जाता होगा। तो अगर वो पूछे जो हड़प्पा में चक्कियाँ मिली हैं ये कौन से पत्थर से बनी है, तो आप बता देना सालन पत्थर से बनी है। तो साथ के साथ देखो मैं एमसीक्यू भी आपको करवाता जा रहा हूँ। इसके अलावा जब चैप्टर खत्म हो जाएगा ये तो क्वेश्चन आंसर की सीरीज हम अलग से शुरू करेंगे, क्योंकि अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा है और डायरेक्ट अगर मैं आपको क्वेश्चन करवाऊँ तो वो चीज़ें आपको समझ में देखो आएगी नहीं। इसलिए मैं आपको चैप्टर में साथ साथ डीपली पढ़ा रहा हूँ। चीज़ें समझ में आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करो, ताकि इस सीरीज़ को पूरा करने में हमें भी मोटिवेशन मिल सके। तो चलिए आगे शुरू करते हैं। देखिए एक नंबर का ना एक चित्र का क्वेश्चन भी आता है अब। तो यहाँ पर देखो एक चित्र ये बना हुआ है, धौलावीरा से मिला जलाशय, चित्र 1.5 और 1.6 जो है ये अवतल चक्कियाँ हैं, ये सालन पत्थर है। ठीक है भाई, तो ये चित्र भी साथ के साथ ध्यान से आप देखते रहें।
अब हम पढ़ने जा रहे हैं मोहनजोदड़ो की विशेषताएँ। तो हड़प्पा का एक अहम नगर है, एक महत्वपूर्ण नगर है मोहनजोदड़ो। तो मोहनजोदड़ो की बात करें तो वैसे तो मोहनजोदड़ो सबसे प्रसिद्ध पूरा स्थल है, लेकिन सबसे पहले खोजा कौन सा स्थल था भाई? तो सबसे पहले खोजा था हमने हड़प्पा, इसलिए इस सभ्यता का नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता है। लेकिन इसका जो सबसे महत्वपूर्ण नगर है वो कौन सा है? मोहनजोदड़ो। अब देखो मोहनजोदड़ो की खुदाई से जो सामान जो चीज़ें मिली हैं उसके आधार पर यह पता चलता है कि भैया बस्ती को दो भागों में बांटा गया था। यानी क्वेश्चन पूछेगा मोहनजोदड़ो की वास्तुकला बताओ, मोहनजोदड़ो का जो आर्किटेक्ट था वो कैसा था, यानी कि बस्तियां कैसे बसाई गई थी। तो मोहनजोदड़ो के जो खुदाइयाँ हुई हैं उसका जो अध्ययन किया गया है उसके आधार पर यह बताया गया है कि भैया मोहनजोदड़ो में जो बस्तियां थी वो दो भागों में विभाजित की गई हैं। एक बस्ती जो है वो ऊंचाई पर है लेकिन छोटी है, दूसरी बहुत बड़ी बस्ती है लेकिन वो नीचे है। अब जो ये ऊंची वाली बस्ती है, मे बी ये रिहायशी इलाका था, मे बी यहाँ पर शासक वर्ग रहते होंगे, मे बी यहाँ पर दुर्ग होगा, किले होंगे, जबकि निचली बस्तियों में आम जनता जीवन यापन करती होगी। यानी कि मोहनजोदड़ो को जब आप अध्ययन करते हो तो पता चलता है ये शहर हल्का फुल्का नहीं था, इसे एक प्लानिंग से बसाया गया था, ये एक नियोजित था। और हमें क्या, देखो कोई चीज़ अगर प्लानिंग से बनी है तो उसके लिए कोई एक डिजाइन बनाया गया होगा। अगर कोई चीज़ प्लानिंग से नहीं बनी है तो उसमें गलियां बंद होंगी, नालियों का पानी भर जाता होगा, शहर की बसावट अच्छे से नहीं होगी। लेकिन जहाँ पर आप नियोजित देखोगे, प्लान देखोगे, तो आपको पता चलेगा कि किसी ना किसी वो नक्शे से बनी है, किसी ना किसी डिजाइन से बनी है, कोई ना कोई सिस्टम उसमें यूज़ किया गया है। तो ऐसे मोहनजोदड़ो की खुदाई से हमें ये पता चलता है कि जो वहाँ की बस्तियाँ वो दो भागों में बटी हुई हैं। एक भाग है ऊंचाई पर, हालांकि वो भाग छोटा है, दूसरा भाग है निचला शहर जो कि बहुत बड़ा है। पूरा तात्विक बता, जैसे कि यहाँ पर देखो एक नक्शा ही बना हुआ है, यहाँ पर देखो दुर्ग है, ये निचला शहर है। तो कह रहा है पुरातात्विकों ने इन्हें दुर्ग और निचले शहर का नाम दिया है, यानी कि जो ऊंचाई पर छोटी बस्ती है उसे दुर्ग कहा गया है, दुर्ग मतलब होता है किला, और नीचे जो बस्ती है उसे निचला शहर कहा गया है। दुर्ग ऊंचाई पर क्यों है, बात यह आती है। तो दुर्ग ऊंचाई पर इसलिए क्योंकि उसको एक बेस दिया गया है कच्ची ईंटों के चबूतरे से, यानी कि कच्ची ईंटों का चबूतरा बनाया गया है चौकोर, उसे एक आधार दिया गया है, एक बेस दिया गया है। और सबसे बड़ी बात पता है कि आपको, दुर्ग की किलेबंदी भी की गई है, चारों तरफ से उसे दीवारों से घेरा भी गया है, जो कि निचले शहर से इसको अलग करती है, जिससे पता चलता है कितनी अच्छी नियोजन किया गया था कि आम जनता और शासक वर्ग दोनों एक ही बस्ती है, लेकिन अलग-अलग किस प्रकार से रह रहे हैं। हालांकि निचले शहर को भी दीवारों से घेरा गया था, वहाँ पर भी कुछ भवनों को ऊंचे चबूतरों पर बनाया गया था जो कि नींव का कार्य करते थे। अगर एक श्रमिक प्रतिदिन एक घन मिट्टी भी धो-, ढोता होगा तो कह रहा है लगभग 40 लाख श्रम दिवसों की जरूरत पड़ती होगी, जिससे पता चलता है कितनी बड़ी मात्रा में लोगों को खपाया गया होगा, कितनी बड़ी मात्रा में लोगों ने मेहनत की गई होगी जब जाके इस बस्ती की बसावट बनी होगी। तो मोहनजोदड़ो की अगर वास्तुकला आपसे पूछे क्वेश्चन कि मोहनजोदड़ो की वास्तुकला के बारे में बताओ, तो आप मोहनजोदड़ो की वास्तुकला में पहले बताओगे बस्तियां दो भागों में विभाजित थी, एक ऊपरी शहर था, एक निचला शहर था। ऊपरी शहर को दुर्ग की संख्या नाम दिया गया, निचले शहर को निचली बस्ती कहा गया है। ऊपरी शहर ऊपरी ऊपरी दुर्ग इसलिए था क्योंकि उसे चबूतरे से एक आधार दिया गया है, चारों तरफ से दीवारों से घेरा गया है।
और इन सब के लिए एक बड़े पैमाने पर श्रम की जरूरत पड़ती होगी। नियोजन के अन्य लक्षणों में ईंटें शामिल हैं। क्या है यहाँ पर जो ईंटें मिली हैं, ये हो सकता है धूप में सुखाकर बनाई गई हों या भट्टी में पकाकर बनाई गई हों, लेकिन कैसे बनाई गई हैं इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, इसका एक अनुमान लगाया गया है बस। तो हड़प्पा में जो ईंटें थी इनकी जो लंबाई और चौड़ाई थी ये ऊंचाई से दुगनी और चौगुनी होती थी, यानी कि ईंटों की जो ऊंचाई है ना इससे दोगुनी और चार गुनी क्या होती थी, लंबाई और चौड़ाई होती थी। अब हम हड़प्पा के नालों के बारे में पढ़ेंगे। अभी तक हमने बस्तियां पढ़ ली हैं, अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, हड़प्पा में जल निकास प्रणाली। तो हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो यहाँ की एक जल निकास प्रणाली थी, एक नियोजित प्रणाली थी। देखो हम ये सब क्यों पढ़ रहे हैं, अगर हम आज से पाँच हज़ार साल पहले एक सभ्यता को पढ़ रहे हैं जो कि वेल डेवलप्ड थी। आज भी इंडिया में देखोगे तो आज बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो डेवलप्ड नहीं हैं, गलियां बंद हैं, नालियों की व्यवस्था नहीं है, गड्ढों में पानी भरा जाता है। अगर आप देखोगे झुग्गी झोपड़ी वाले इलाकों में या ऐसे इलाके जो अभी अभी बसे हैं, वेल डेवलप्ड नहीं हैं, तो वहाँ पर ऐसी सुविधा नहीं है। बट आज से पाँच हज़ार साल पहले एक ऐसा इलाका है जहाँ पर सारी चीज़ें वेल डेवलप्ड हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, इसलिए हम ये पढ़ रहे हैं। तो अगर क्वेश्चन आया मोहनजोदड़ो की वास्तुकला बताओ, तो सबसे पहले उसमें आप किसके बारे में बताओगे, बस्तियों के बारे में। फिर किसके बारे में बताओगे, जल निकास प्रणाली के बारे में। तो अगर आप निचले शहर में देखोगे तो सड़कें और गलियां एक ग्रिड सिस्टम से बनी हुई हैं और ये एक दूसरे को समकोण पर काट रही हैं, यानी कि एक दूसरे को राइट एंगल पर काट रही हैं, जिससे पता चलता है कि गलियां खुली हुई हैं, नालियां खुली हुई हैं। नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था ताकि घरों का जो पानी है वो सीधा सीधा नालियों से बाहर की ओर जा सके। जैसा कि यहाँ पर बताया भी गया है कि अगर हम नालियों के बारे में बात करें तो नालियों के बारे में देखो इस बॉक्स में बताया गया है कि एक व्यक्ति थे जिनका नाम था अर्नेस्ट मैके। तो अर्नेस्ट मैके की बात की जाए तो उन्होंने कहा ये अब तक खोजी गई सबसे प्राचीन प्रणाली है। गली की गलियों को नालियों से जोड़ा गया है। मुख्य नाले गारे से जमाई गई ईंटों से बने हुए हैं। उन्हें ऐसी ईंटों से ढका गया है जिन्हें सफाई करने के लिए हटाया जा सके, यानी कि हड़प्पा वासी साफ सफाई का भी उचित स्थान ध्यान रखते थे। नालियों के ऊपर ढक्कन इस प्रकार से बनाए गए ईंटों से कि उन्हें हटाकर उनकी सफाई भी की जा सके। तो हड़प्पा की नालियों के बारे में किसने बताया है, अर्नेस्ट मैके ने। इसके अलावा कुछ जगह पर कूड़े के ढेर मिले हैं जिससे पता चलता है कि समय समय पर इनकी सफाई की जाती होगी। ऐसा उन्होंने अर्ली इंडस सिविलाइजेशन में लिखा है। किन्होंने, अर्नेस्ट मैके ने। आगे हम ये पढ़ेंगे कि हड़प्पा में घर कैसे बने होते थे। तो मोहनजोदड़ो का जो निचला शहर है यहाँ से हमें बहुत सारे घरों के बारे में पता चलता है। घरों के बीच में एक आंगन होता था, उसके चारों ओर कमरे बने होते थे। आंगन जो था इसी आंगन में सारे कार्य होते थे, जैसे खाना पकाना है तो भी आंगन में होगा। आज भी अगर आप भारत के ग्रामीण इलाके में देखोगे तो बड़ा सा आंगन होता है घर में, और आंगन के तीनों तरफ कमरे होते हैं। मेन गेट इस प्रकार से बनाया जाता है कि अगर मेन गेट खुला हुआ भी हो तो अंदर की सारी चीज़ें ना दिखाई दें। निचले तल पर खिड़कियां नहीं होती थी, जिससे पता चलता है कि लोग प्राइवेसी का प्रयोग करते थे, निजता का प्रयोग करते थे। और पता है खेती, ओ, रसोई में खाना नहीं बनता था, खाना कहाँ बनता था, आंगन में। आज भी गाँव में ऐसे ही होता है, अगर आप यूपी के गाँव में देखोगे तो आज भी ऐसे ही होता है। उसका रीज़न है देखो लाइट वगैरह नहीं होती है तो आंगन में सारे कार्य किए जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर भी था, चारों ओर कमरे बने थे, आंगन में खाना पकाया जाता था, कताई की जाती थी। गर्म और शुष्क मौसम में भी आंगन में ही सारे कार्य होते थे। जो ग्राउंड फ्लोर है वहाँ पर कोई खिड़कियाँ नहीं मिली हैं।
जिससे पता चलता है कि भैया ये लोग प्राइवेसी पर पूरा ध्यान रखते थे। हर घर पे ईंटों का फर्श बना होता था और हर घर का अपना एक स्नानाघर स्नानाघर था जिसमें वो नहाते थे, जिसकी नालियाँ दीवार के माध्यम से सड़क की नालियों से जुड़ी हुई थी। तो मोहनजोदड़ो में ये बताया गया है कि लगभग जो ये पानी आता था कुएँ से आता था और 700 कुएँ लगभग मिले हैं। तो अगर आ जाए मोहनजोदड़ो में कितने कुओं के साक्ष्य मिले हैं तो लगभग 700 कुओं के साक्ष्य मिले हैं। तो अगर क्वेश्चन आ गया मोहनजोदड़ो की वास्तुकला बताओ, मोहनजोदड़ो की क्या बताओ, वास्तुकला। तो मोहनजोदड़ो की वास्तुकला में आप क्या बताओगे, बस्तियाँ कितने भागों में विभाजित हैं, तो बस्तियाँ दो भागों में विभाजित हैं, दुर्ग और निचली बस्तियाँ। फिर किसके बारे में बताओगे, सुनियोजित जल निकास प्रणाली, जिसमें आप नालियों के बारे में बताओगे। मैके का नाम लिख के देखो, यहाँ नालियों के चित्र भी बने हुए हैं, कितनी गहरी नालियाँ देखो। गृह स्थापत्य यानी घर कैसे बने हुए थे, फिर इसके बारे में आप बताओगे। क्लियर है? तो अगर आ गया मोहनजोदड़ो की वास्तुकला बताओ तो बता दोगे ना, यहाँ तो कोई डाउट होना भी नहीं चाहिए भैया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताओ अगर कहीं पर भी कोई डाउट है। अब हम दुर्ग के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो मोहनजोदड़ो में जो दुर्ग मिला है, यानी कि जो किला, अब तक तो हमने निचली बस्तियां पढ़ी हैं, अब मोहनजोदड़ो में देखो जो दुर्ग मिला है यानी कि जो किला मिला है, इस किले में दो सबसे विशिष्ट चीजें मिली हैं। एक तो मिला है माल गोदाम। तो मोहनजोदड़ो के जो दुर्ग मिले हैं, इस दुर्ग में क्या मिला है, एक माल गोदाम मिला है जो कि ईंटों से बना हुआ, जिसका हिस्सा बचा हुआ है, मे भी ऊपर वो लकड़ी से बना होगा तो लकड़ी समय के साथ सड़ गई होगी, तो क्या बची, ईंटें। तो मोहनजोदड़ो के दुर्ग में एक तो माल गोदाम मिला है और एक क्या मिला है, विशाल स्नानागार। तो अगर वो पूछे माल गोदाम कहाँ मिला है तो आप क्या बताओगे, मोहनजोदड़ो में। अगर वो पूछे विशाल स्नानागार कहाँ मिला है तो भी मोहनजोदड़ो में। अब देखो स्नानागार मतलब क्या होता है, स्विमिंग पूल जिसमें लोग नहाते हैं। तो यहाँ पर एक विशाल स्नानागार मिला है जो कि एक आयताकार जलाशय है। अब जो ये जलाशय है ना, ये जलाशय चारों ओर से एक गलियारे से घिरा हुआ है, यानी कि एक कॉरिडोर है यहाँ पर आने के लिए। अब इसके आपको तल तक अगर जाना है तो उत्तर में यानी कि नॉर्थ में और साउथ में दोनों तरफ सीढ़ियाँ बनी हुई है। देखो जैसे पुल होता है एक, तो पुल में दो तरफ सीढ़ियाँ होती है ना नीचे उतरने के लिए, बिल्कुल ऐसे ही था यहाँ पर भी। जलाशय के जो किनारे थे वहाँ पर ईंटें जमी हुई थी और इसे बनाने के लिए जिप्सम के गारे का प्रयोग किया जाता था। जैसे आजकल सीमेंट वगैरह का यूज़ करते हैं, वैसे पहले जिप्सम होता था, जिप्सम का गारा बनाया जाता था और उससे बनाया जाता था। तीनों तरफ कमरे बने हुए थे इस दुर, इस स्नानागार के, जिनमें से एक बड़ा सा कुआँ भी था। जलाशय से पानी एक बड़े नाले में बह जाता था। इसके नॉर्थ में एक गली के दूसरी ओर छोटी-छोटी संरचनाएं मिली हैं, जिसमें आठ स्नानागार छोटे-छोटे पाए गए हैं। एक कॉरिडोर है जिसके दोनों तरफ चार स्नानाघर इस तरफ बने हुए हैं और चार इस तरफ बने हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर आप नक्शा भी देख सकते हैं। तो अगर आपसे वो पूछे कि विशाल स्नानागार कहाँ मिला है तो दुर्ग में मिला है। इसके अलावा अगर आपसे पूछे माल गोदाम कहाँ मिला है तो ये भी दुर्ग में मिला है। विशाल स्नानागार के बारे में विस्तृत रूप से पूछे, तीन नंबर में पूछे तो आप बताओगे ये एक आयताकार जलाशय है जो कि चारों ओर इसके कॉरिडोर है। एक जलाशय के तल तक जाने के लिए नॉर्थ और साउथ में दो सीढ़ियां बनी हुई हैं। इसके अलावा ईंटों को जमाकर और जिप्सम के गारे का प्रयोग किया गया है। तीनों ओर कमरे मिले हुए हैं। कम एक में बड़ा सा कुआं भी मिला है। जलाशय से पानी एक बड़े नाले में बह जाता था बाद में जब इसको जिस सब इससे प्रयोग कर लिया जाता था। इसके अलावा एक कॉरिडोर ऐसा मिला है जहां पर चार चार स्नानाघर अलग से मिले हैं।
अब कुछ लोग कहते हैं जो ये विशाल स्नानागार था ना, ये अनुष्ठानिक था। जैसे देखो भाई, आज किसी विशेष त्यौहार पर हम नहाने जाते हैं, गंगा स्नान के लिए जा रहे हैं, कहीं पर जा रहे हैं, तो ऐसी में भी हड़प्पावासी भी जब कोई एक विशेष अवसर होता होगा, कोई अनुष्ठानिक महत्व होता होगा, तो यहाँ पर आते होंगे। लेकिन इसके बारे में अभी विस्तृत जानकारी हमें नहीं है। तो अब तक आपने चैप्टर में क्या पढ़ा है? अब तक आपने चैप्टर में ये पढ़ा है कि हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा गया है और इसे सिंधु घाटी की सभ्यता क्यों कहा जाता है। इसके अलावा यहाँ से क्या-क्या सामान मिले हैं, यहाँ की कृषि प्रौद्योगिकी क्या है, यहाँ पर पुरावस्तु की पहचान कैसे की जाती है, इसके अलावा यहाँ के लोग जीवन निर्वाह कैसे करते हैं, मोहनजोदड़ो की आप वास्तुकला बताओ तो दुर्ग और निचली बस्तियाँ हैं, नालियाँ मिली हैं, सड़कें मिली हैं। इसके अलावा नालों का निर्माण कैसे होता था इसके आपने विस्तृत रूप से पढ़ा, घर कैसे बनते थे ये पढ़ा आपने, विशाल स्नानागार के बारे में पढ़ लिया है आपने। आगे इस चैप्टर में हम जो क्वेश्चन पढ़ेंगे वो ये पढ़ेंगे कि हड़प्पा की सामाजिक भिन्नताओं का अवलोकन कैसे किया जाता था। तो इसको हम इस चैप्टर के पार्ट टू में पढ़ेंगे। आशा है अब तक जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं आपको वो समझ में जरूर आई होंगी। तो मिलते हैं आपसे इस चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।